Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. Friends, आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Components of Genetic Variance। इसको मैं टॉपिक ना बोलते हुए आज मैं बोलूँगी कि आज हम बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट प्लांट ब्रीडिंग का डिस्कस करने वाले हैं, that is components of genetic variance। इस टॉपिक से या इस कॉन्सेप्ट्स पे हमेशा एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं। आप BHU के ले लीजिए, आप JRF प्लांट साइंस के ले लीजिए, या दूसरे एग्जाम में भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस फ्रेंड्स बहुत सारे आते हैं। अगर आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गए ना तो आप इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को सही करेंगे। बट अगर आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो सॉरी टू से आप इसके कोई भी क्वेश्चन सही नहीं कर पाएंगे। इसलिए आज आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज हम इसके कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे से क्लियर करने वाले हैं। और एक और बात बताना चाहूँगी कि जो भी स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारी Website tgagri.weebly.com पर जाकर सभी एग्रीकल्चर से रिलेटेड पीडीएफ वहाँ मिल जाएगी, आपको वहाँ विजिट कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग सब जानते हैं कि पेरेंट्स से है ना प्रोजेनी में कुछ ऐसी चीज़ें रहती है, कुछ जीन्स क्या होते हैं हेरिडिट हेरिटेबल होते हैं, वो कहाँ जाते हैं, पेरेंट्स से प्रोजेनी में। तो क्या आप मुझे बताइए, पेरेंट और जो प्रोजेनी है वो पूरी तरीके से आइडेंटिकल होते हैं? क्या वो हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल होते हैं एक दूसरे से? क्या ऐसा होता है? नहीं। हम जानते हैं कि जो पेरेंट और जो प्रोजेनी है वो कभी भी हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल नहीं होते। वहाँ पे कुछ ना कुछ वेरिएंस आते हैं, या मतलब हम बोल सकते हैं वहाँ पे कुछ ना कुछ वेरिएशन आता है। वो वेरिएशन किसी भी तरीके से हो सकता है, वो जीन्स के या Genotypic Variance भी हो सकता है, वो Phenotypic Variance भी हो सकता है, या एनवायरमेंटल वेरिएंस भी हो सकता है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Components of Genetic Variance, जिसमें हम तीनों टाइप के वेरिएंस को डिस्कस करेंगे और वेरिएंस के अंदर भी हम उसके क्लासिफिकेशन को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पॉलीजेनिक वेरिएशन जो पॉपुलर प्लांट में प्रेजेंट रहता है वो मेनली तीन टाइप का होता है, जैसे अभी हमने डिस्कस करा। First is phenotypic variation, third is genotypic and the third one is environmental. ठीक है, देखिए सबसे पहले हम जीनोटिपिक और एनवायरमेंटल को समझते हैं, उसके बाद हमको फिनोटिपिक अपने आप समझ में आ जाएगा। देखिए, जीनोटाइप का मतलब क्या होगा कि अगर कुछ भी जीनोम में चेंज होगा, ठीक है, जो पेरेंट में सपोज एक्स जीन है और अगर वही प्रोजेनी में वाई हो गया या एक्स के साथ कोई दूसरी चीज़ जुड़ गई तो वेरिएशन क्रिएट हो गया, तो उसको हम क्या बोलेंगे? Genotypic variance. ठीक है, second is environmental. Environmental variance क्या होता है कि इन्वायरमेंट के कारण अगर कोई भी चेंजेस प्रोजेनी में आ रहे हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं एनवायरमेंटल वेरिएंस। तो अब बात करते हैं हम Phenotypic Variation की। तो Phenotypic Variation का होता है genotypic variance plus environmental variance. इन दोनों वेरिएंस को मिला के बोलते हैं फिनोटिपिक। फिनोटिपिक का मतलब क्या होता है? जो हम देख रहे हैं। ठीक है, अब हम देख तो दोनों चीज़ रहे हैं, जो जीनोटिपिक चेंजेस होंगे वो भी हमें विजुअलाइज कर सकते हैं और जो एनवायरमेंटल चेंजेस होंगे वो भी हम देख सकते हैं, वो भी हम विजुअलाइज कर सकते हैं। तो phenotypic variance is the sum total of genotypic and environmental variance. This is why it is called total variation because it is a sum of two variations. देखिए, ठीक है, I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब देखिए हम इसको किस किससे किस तरीके से मेजर कर सकते हैं या इसके लिए क्या टर्म्स होती है। तो अगर आपको Phenotypic Variation मेजर करना है तो उसे हम Phenotypic Variation के थ्रू मेजर करेंगे। सॉरी, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, it is not variance, it is variation. ठीक है, वहीं पे अगर आपको Genotypic Variation को मेजर करना है तो हम उसे Genotypic Variation के थ्रू मेजर कर सकते हैं। अब Genotypic Variation में भी आता है additive variance, dominance and epistatic components. इसके तीन कंपोनेंट्स होते हैं जो अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद आता है Environment Variation. तो एनवायरमेंटल वेरिएशन तो हम जानते हैं कि जैसे मैंने अभी बताया कि कुछ भी एनवायरमेंटल इफ़ेक्ट्स के कारण अगर चेंजेस हो रहे, वेरिएशंस आ रहे, तो उसे हम कहते हैं Environment Variation. इसको आप कैसे मेजर करोगे? इसको हम मेजर करते हैं in the terms of error mean variance. ठीक है, अब हम देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Genetic Variation. तो अलग-अलग साइंटिस्ट आए थे, अलग-अलग साइंटिस्ट ने Genetic Variation को अपने हिसाब से अलग-अलग उसका क्लासिफिकेशन किया। ठीक है, फिशर ने 1918 में Genetic Variation को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करा। First is additive, second is dominance variance and the third one is epistasis variance. Wright ने 1935 में इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करा। First is additive, second one is non additive and the third one is Mather ने इसको फिर से अलग क्लासिफिकेशन दिया किया और उसका सिर्फ नेम चेंज कर दिया। उन्होंने बोला कि ये हेरिटेबल फिक्सेबल वेरिएंस होते हैं और हेरिटेबल नॉन फिक्सेबल होते हैं। ये टर्म बस अलग-अलग दी है, बट इनको जो इनका जो बेसिक है, इनका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो एक ही है। वो डायरेक्टली हम इधर बात करते हैं कि एडिटिव, डोमिनेंस और एपिस्टेसिस। ठीक है, तो अब हम सारे वेरिएंट्स को या तीनों कंपोनेंट्स को बहुत अच्छे से डिटेल में समझते हैं। आप बहुत ध्यान से इसको समझिएगा, क्योंकि मैंने क्या बताया कि ये हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है। प्लांट ब्रीडिंग में अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना Genetic Variance का, तो आप इससे रिलेटेड सभी क्वेश्चंस को सही कर देंगे। चलिए अब हम देखते हैं सबसे first component, that is additive variance. अब हम देखते हैं कि additive variance क्या होता है, इसकी क्या-क्या मेन फीचर्स है। ठीक है, तो डेफिनेशन देखिए क्या है, it refers to that portion of genetic variance which results due to average effect of genes on all segregating loci. देखिए क्या मतलब है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, average effect of genes on all segregating loci. इसका मतलब होता है कि additive variance क्या है, ये क्या है, एवरेज इफेक्ट ऑफ जीन है, सभी जीन्स का एवरेज इफेक्ट है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये उठना चाहिए आपके दिमाग में, ये क्वेश्चन आना चाहिए कि ये एवरेज इफेक्ट आता कहाँ से, हम इस एवरेज इफेक्ट से क्या मतलब समझें। एवरेज इफेक्ट का मतलब होता है कि जो दो होमोजाइगस जीन है उनके डिफरेंस से, ठीक है, उनमें जो डिफरेंस है, अगर हमने उन दोनों का डिफरेंस निकाला और फिर सभी जीन्स को एक साथ रखा तो जो उनका एवरेज इफेक्ट आएगा उसे हम कहेंगे additive variance. I repeat once again because it is very important topic. देखिए, it is result due to average effect of genes, मतलब कि सभी लोकस पर जितने भी जीन्स है उनका एवरेज इफेक्ट होता है क्या, additive variance. अब क्वेश्चन इज कि ये एवरेज इफेक्ट कहाँ, एवरेज इफेक्ट कहाँ आता है कि जब दो हमारे पास क्या रहते हैं, होमोजाइगोट जीन्स रहते हैं। ठीक है, ये जब दो होमोजाइगोट जीन्स के बीच में जो क्या रहता है, डिफरेंस रहता है, इन डिफरेंस की वजह से जो एवरेज इफेक्ट क्रिएट होता है उससे को हम क्या बोलते हैं, additive variance, या फिर उस एवरेज इफेक्ट का क्या रिजल्ट होता है, additive variance. अब फिर से हम एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या लिखा है, it refers to that portion of genetic variance which results due to average effects of gene on all segregating loci. Thus, it is the component which arises from difference between the two homozygous of gene, that is capital A, capital A and small a, small a. I hope आपको ये अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं इसके मेन फीचर्स कि additive variance के मेन फीचर्स क्या है। सबसे पहले क्या है, additive gene shows lack of dominance. ये तो हम जानते हैं कि उसमें डोमिनेंस ही नहीं होती। क्यों? क्योंकि उसमें कैसे रहते हैं, उसमें हम होमोजाइगस जीन्स की बात करते हैं इसमें, इसलिए लैक ऑफ डोमिनेंस रहता है। दैट इज इंटरमीडिएट एक्सप्रेशंस तो वो कोई शो नहीं करता। ठीक है, second one is additive genetic variance is associated with homozygosity.
and therefore it is expected to maximum in self pollinating crop. ऐसे हमने पढ़ा था कि क्या है, किसके बीच में डिफरेंस है, होमोजाइगस के बीच में डिफरेंस है। और हम ज-, जानते हैं कि जो सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स रहती है वो मैक्सिमम कैसे रहती है, वो होमोजाइगोसिटी बढ़ाती है। तो ये मैक्सिमम किस में होगा, सेल्फ पॉलिनेटिंग क्रॉप्स में होगा, और मिनिमम किसमें होगा, क्रॉस पॉलिनेटिंग क्रॉप्स में होगा। तो I hope अब आपको इसको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि Additive Variance किसमें हो, मैक्सिमम होता है और किसमें मिनिमम होता है। ठीक है, थर्ड देखते हैं, additive variance is fixable and therefore selection for trait governed by such variance is very effective. ठीक है, अब हमने देखा कि क्या होता है इसमें, क्या होता है इसमें होमोजाइगोसिटी की बात आती है, इसमें क्या होता है, ये अलील्स कैसे होते हैं, डायरेक्टली हम इसका सिलेक्शन करते हैं तो ये कैसे हो जाते हैं, फिक्स्ड हो जाते हैं। ठीक है, ये डायरेक्टली फिक्स्ड होते हैं, इसकी वजह से ये जो हम Additive Variance का सिलेक्शन अगर करते हैं, इन जीन्स का सिलेक्शन करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है, जिसकी वजह से एक ऐसा वेरिएंस है जो सिलेक्शन को रिस्पॉन्ड करता है। अगर आप वहीं पे डोमिनेंस की बात करें तो देखिए डोमिनेंस में क्या होता है, कैपिटल है स्मॉल है, इसमें फिक्सेशन हम नहीं बोल सकते, it is not that fixable as compare to additive variance. ठीक है, फिफ्थ पॉइंट क्या है, breeding value of an individual is measured directly by the additive gene effects. देखिए जब हम ब्रीडिंग वैल्यू निकालते हैं या जब हम हेरिटेबिलिटी का फॉर्मूला देखते हैं, देखिए हम जानते हैं ना दो टाइप की होती है, एक नैरो सेंस होती है और एक ब्रॉड सेंस होती है। तो ब्रॉड सेंस हेरिटेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, Genotypic Variance अपॉन में Phenotypic Variance. वहीं पे नैरो सेंस हेरिटेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, it is, uh, due to, uh, additive component upon में Phenotypic Variance. हम एडिटिव कंपोनेंट को डी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए वही लिखा है, breeding value of an individual is measured directly by additive gene effect की हम अगर नैरो सेंस में जाते हैं तो हम उसको डायरेक्टली एडिटिव जीन इफेक्ट से ब्रीडिंग वैल्यू मेजर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या लिखा है, the general combining ability effect of a parent is a measure of additive gene effect. जब हम जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी की बात करते हैं कि पेरेंट में दो पेरेंट है, ठीक है, पी वन पेरेंट है और पी टू पेरेंट है, कि इनमें कितनी कंबाइनिंग एबिलिटी है, तो उसको हम कैसे डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, हम डायरेक्टली उनको एडिटिव जीन इफेक्ट से मेजर कर सकते हैं। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, additive genetic variance gets depleted proportionate to the improvement made by selection. ये हम जानते हैं कि जैसे जैसे सिलेक्शन होता जाता है होता जाता है वैसे वैसे Additive Genetic Variance क्या होता है, धीरे धीरे डिप्लीटेड होना शुरू हो जाता है। ठीक है, सेवेंथ पॉइंट क्या है, Additive gene action is the chief cause of resemblance between relatives and progress by selection is directly proportional to the degree of resemblance between the parent and its progeny. ये हमने स्टार्टिंग में मैंने बताया था आपको कि एडिटिव जीन एक्शन जो है ये क्या होता है, ये मेन कंपोनेंट होता है सिलेक्शन का। इसकी वजह से जो पेरेंट है और प्रोजेनी में जो रेजेम्बलेंस दिखता है या जो सेम नेचर दिखता है वो किसकी वजह से दिखता है, एडिटिव जीन एक्शन की वजह से दिखता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, in natural plant breeding population additive variance is predominant one closely followed by dominant variance, dominance variance. कि जो नेचर है, नेचर में सबसे पहले क्या होता है, Additive variance होता है, उसके बाद Dominance variance होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, transgressive segregation is the result of additive gene action. हम जानते हैं कि ट्रांसग्रेसिव सेग्रीगेशन किसका रिजल्ट है, एडिटिव जीन एक्शन का। ट्रांसग्रेसिव सेग्रीगेशन का मतलब क्या होता है, what do you mean by transgressive segregation? Transgressive segregation का मतलब तो यही होता है ना कि जो हमारी एफ वन जनरेशन है या जो हमारी जो प्रोजेनी है वो कैसी होना चाहिए, दोनों पेरेंट से बेटर होनी चाहिए, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रांसग्रेसिव सेग्रीगेंट। तो वो किसका रिजल्ट होता है, it is the result of additive gene action. तो I hope कि आपको जो हमने फर्स्ट कंपोनेंट पढ़ा that is additive variance आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और इसके जो भी हमने नाइन पॉइंट्स डिस्कस करे वो भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे और आपने कोरिलेट किया होगा। ठीक है, तो अगर आपको इससे कुछ भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं Dominance variance की। देखिए Dominance variance तो हम जानते ही हैं कि डोमिनेंस क्या होता है कि सपोज दो जीन्स है, सॉरी एक जीन के दो अलील्स है, कैपिटल ए स्मॉल ए, तो जो अपने आप को ज़्यादा अच्छे से पहले दिखा पा रहा है, रिप्रेजेंट कर पा रहा है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वो डोमिनेंस है। जो नहीं अपने आप को रिप्रेजेंट कर पा रहा है उसे क्या बोलते हैं हम, क्या है वो, रेसेसिव है। It is an intra allelic interaction. ये कैसा होता है, इंट्रा एलिलिक इंटरेक्शन होता है। इसके बाद हम Epistatic Variance पढ़ेंगे, वो इंटर एलिलिक होता है। ठीक है, remember this, it is intra allelic क्योंकि because हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एक ही जीन के दो अलील्स की बात कर रहे हैं, तो इट इज इंट्रा एलिलिक। वहीं पर हम एपिस्टेसिस में जो पढ़ने वाले हैं वो कैसा पढ़ेंगे, इंटर एलिलिक। ठीक है, ये टर्म को याद रखिए। ठीक है, तो I hope आपको Dominance variance के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पे हम दो अलील्स की बात करते हैं, एक डोमिनेंट होता है, दूसरा रेसेसिव होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, it is due to the deviation of heterozygotes from the average of two homozygotes. अब हम इसके मेन फीचर्स की बात कर लेते हैं कि इसके मेन फीचर्स क्या क्या हैं।
सबसे पहले it is a measure of dominance gene action. यह तो हम जानते ही हैं कि Dominance Variance के थ्रू हम डोमिनेंस जीन एक्शन को मेजर कर सकते हैं। Such genes show in complete dominance, complete dominance और ओवर डोमिनेंस। इन इसके थ्रू हम कंप्लीट, इनकम्प्लीट, ओवर डोमिनेंस सबको ही मेजर कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Dominance variance is associated with heterozygosity. ये जैसे हमने देखा कि ये किससे एसोसिएटेड है, हेट्रोजाइगोसिटी से। अगर हेट्रोजाइगोसिटी से एसोसिएटेड है तो हम जानते हैं ये क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स में कैसे होंगे, मैक्सिमम होंगे, और सेल्फ पॉलिनेटिंग स्पीशीज़ में ये हमको कम से कम देखने को मिलेगी। वहीं पे थर्ड पॉइंट है dominance variance is not fixable and therefore selection for traits controlled by such variance is not effective. हम जानते हैं कि इसमें क्या है, हेट्रोजाइगोसिटी है, तो ये फिक्सेबल या फिक्सेशन इसमें जीन्स का नहीं हो पाता है, तो जिसकी वजह से इसका अगर हम सिलेक्शन कर भी रहे हैं तो वे इफेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि हमें पता है इसका फिक्सेशन तो होगा ही नहीं, तो उसका फिर सिलेक्ट करने से फ़ायदा क्या है ना। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट है dominance variance is the chief cause of heterosis और हाइब्रिड विगर। ये भी हम जानते हैं कि हेट्रोसिस और हाइब्रिड विगर में हम क्या बात करते हैं, इसी चीज़ की तो बात करते हैं कि वहाँ पे डोमिनेंट जीन्स होते हैं जो प्रोजेनी में आगे आके दिखते हैं या सुपीरियर दिखते हैं, तो it is the chief cause of heterosis और हाइब्रिड विगर। हेट्रोसिस के ऊपर भी आपको हमारी फुल वीडियो मिलेगी जिसको आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। Next point is specific combining ability variance is the measure of dominance variance. हमने देखा था कि अगर हमको जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी मेजर करना है तो हम कैसे करते हैं, Additive variance है। वहीं पे अगर हमको स्पेसिफिक कंबाइनिंग एबिलिटी मेजर करना है तो हम कैसे करते हैं, वहाँ पे हम उसको Dominance Variance के थ्रू मेजर करते हैं। ठीक है, next is dominance variance gets depleted through selfing और इनब्रीडिंग। हम जानते हैं कि Dominance Variance कैसे डिप्लीट होते जाता है, धीरे धीरे सेल्फिंग और इनब्रीडिंग डिप्रेशन आता है जिससे कि वो डिप्लीट होते जाता है। Seventh point is in natural plant breeding population dominance variance is always lesser than additive variance. ये तो हमने वही बात कर ली थी। हम जानते हैं कि जो नेचर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसको दी गई है, नेचर में सबसे पहले इंपॉर्टेंस दी गई है Additive variance को, देन आता है Dominant Variance. सेम पॉइंट इधर भी लिखा है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट कंपोनेंट को डिस्कस करने वाले हैं, वो है Epistatic Variance. आई होप आपको ये दो कंपोनेंट्स बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, और अगर नहीं समझ में आए तो आप इस वीडियो को बार-बार देखिए, आई होप आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इट, अब हम नेक्स्ट कंपोनेंट देखते हैं, that is epistatic variance. It refers to the deviation from additive scheme as a consequences of inter allelic interaction. हमने क्या देखा था, क्या बताया था मैंने आपको कि जो डोमिनेंट है वो कैसा है, इंट्रा है ना। और वहीं पर मैंने आपको बता दिया था कि एपिस्टेटिक क्या है, इंटर एलिलिक इंटरेक्शन है, है ना। तो ये कैसा है, इंटर एलिलिक इंटरेक्शन है। अब इसके क्या मेन फीचर्स हैं, इसके कुछ ज़्यादा मेन फीचर्स नहीं है, कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा, बट हाँ आपको इसमें भी पढ़ना पड़ेगा। Epistatic variance is a measure of epistatic gene action. हम जानते हैं एपिस्टेटिक जीन एक्शन क्या होता है, हम एपिस्टेटिक जीन एक्शन को एपिस्टेटिक वेरिएंस के थ्रू मेजर कर सकते हैं, ठीक है। एपिस्टेटिक वेरिएंस भी यहाँ पर तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से तीन टाइप है उसके? सबसे पहला तो additive into additive, second is additive into dominance, third is dominance into dominance. तो अब हम देख लेते हैं कि ये भी क्या है। It refers to interaction between two or more loci each exhibiting lack of dominance. मतलब कि हमने यहाँ बात क्या करी है, दो दो अलग अलग जीन्स की बात करी है, ठीक है। एक जीन ये रहा, एक जीन ये रहा, अगर ये दोनों एडिटिव एडिटिव शो कर रहे हैं तो ये एडिटिव इंटू एडिटिव, एक एडिटिव है दूसरा डोमिनेंस है तो हम उसको बोलेंगे एडिटिव इंटू डोमिनेंस। और अगर ये जो जीन्स है दोनों डोमिनेंस शो कर रहे हैं तो हम इसको बोलेंगे डोमिनेंस इंटू डोमिनेंस। ये बात हम यहाँ दो अलग अलग जीन्स की कर रहे हैं ना, हमने यही तो बात करी कि क्या है ये, इट इज़ इंटर एलिलिक। तो यहाँ पे दो तो अलग अलग जीन्स की बात हो रही है, तो इसमें क्या इंटरेक्शन शो कर रहा है, बस वही है, कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट और कंफ्यूजिंग नहीं है। अभी हमने जो पढ़ा बस इसको ही थोड़ा सा आगे बता दिया गया है, है ना, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट क्या है, थर्ड पॉइंट देखिए क्या है। First type of epistasis is fixable and therefore selection is effective for traits governed by such character variants. The last two type of epistatic variants are unfixable. यही तो हम इतने देर से बात कर रहे हो, बात करते हुए हैं कि जो additive variance है, ये वेरिएंस कैसा होता है, ये फिक्सेबल होता है, इसमें फिक्सेशन होता है क्योंकि ये होमोजाइगस होता है। रीज़न क्या है, बिकॉज ऑफ होमोजाइगोसिटी, ये फिक्सेबल होता है जिसकी वजह से सिलेक्शन इसमें होता है। और इसमें ये क्या है, डोमिनेंस है, डोमिनेंसी की वजह से ये कैसा होता है, नॉन फिक्सेबल होता है। रीज़न क्या है, हेट्रोजाइगोसिटी, ठीक है। तो यही इस पॉइंट में लिखा गया है। And the last point is in natural plant breeding population epistatic variance has the lowest magnitude. अगर हम मैग्नीट्यूड के हिसाब से देखें तो सबसे ज़्यादा हमको additive variance, then dominance and at the least epistatic variance देखने को मिलता है। तो आई होप आपको आज के कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। हमने आज तीन कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करा, first is additive, second one is dominance and the third one is epistatic gene action, ठीक है। तो आई होप आपको आज की वीडियो का ये जो टॉपिक है समझ में आया होगा और इसे जितने भी क्वेश्चंस रिलेट कर पाएंगे आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखिए। आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप हमारे Telegram पर चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे हम डेली क्विज क्वेश्चंस डाल सकते हैं, जिससे कि आपकी क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी। साथ में आप हमें Whatsapp और Facebook पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमारी वीडियो तो यूट्यूब पर देख ही रहे हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। मैं अपने वीडियो, अपना लेक्चर आज यहीं ख़त्म करती हूँ, बट उससे पहले stay blessed and stay happy. Thank you so much.